नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend सन्तोष सन्तोषी। बस अब दो दिन और यहाँ पर हैं लगभग, इसके बाद मुलाकात गाज़ियाबाद में और पटना, रांची, कलकत्ता, लखनऊ आदि शहर दो सितंबर से आठ सितंबर। किसी भी शहर में मिलने के लिए आपके पास हमारे तीन नंबर चलते हैं, किसी भी नंबर पर कॉल व व्हाट्सएप कर सकते हैं। कुछ लोग कमेंट में फेक लोग अपने नंबर डाल देते हैं और आप लोग भोले लोग ये सोचते हैं कि हमारी कंपनी की तरफ से आपके कमेंट में नंबर पड़ा है। कमेंट में वही नंबर पड़ेगा जो हमारे वीडियो पे चलता है। हमारे तीन नंबर के अलावा और कोई नंबर हमारा नहीं है, तो इसका विशेष ध्यान दीजिएगा। जब भी आप लोग अपॉइंटमेंट लीजिए तो वही व्यक्ति से बात करिए जो आप देख रहे हैं, अर्थात हमारे यहाँ कोई और ज्योतिषी बात नहीं करता, हम ही बात करते हैं किसी से भी। आप वीडियो कॉल करिए, ऑडियो कॉल करिए, हमारी ही आवाज़, हमारा ही चेहरा आपको दिखेगा, तो इसका विशेष ध्यान रखिएगा। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
श्रावण शुक्ल पंचमी, आज नाग पंचमी है। आज का उपाय एक विशेष रहेगा हर राशि के लिए। चंद्रमा कन्या राशि में है शाम सात अट्ठाईस तक, इसके बाद तुला में प्रवेश। हस्त नक्षत्र है सात बजकर चौदह मिनट सुबह तक, इसके बाद चित्रा नक्षत्र। योग रहेगा साध्य, चंद्रमा पहले और फिर मंगल का नक्षत्र। तदनुसार दिनांक 13 अगस्त दिन शुक्रवार, राहु काल सुबह साढ़े दस से बारह और गुलिक काल सुबह साढ़े सात से नौ। राहु काल अशुभ समय जब आपको प्रत्येक कार्यों का परहेज किया जाना चाहिए आपके द्वारा, और गुलिक काल जब आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं, काम आपके बनते जाते हैं। अब आइए मेष से लेकर मीन तक जानते हैं आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, काम में सफलता मिलेगी, शिक्षा में लाभ होगा, रुके काम बन जाएंगे। व्यापार थोड़ा सा कष्ट दे रहा है, बिजनेस में उठापटक गंभीर रूप लेगा। व्यापार को अपनी तरफ से थोड़ा सा सानिध्य में बेहतर मानिएगा। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा है, लाभ के अवसर बनेंगे, लेकिन सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा तनाव दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के अपने आप को सावधान रखने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के मध्य आज कुछ बच्चों को लेकर तनाव हो सकता है। किसी पुरानी समस्या पर उलझ सकते हैं पति पत्नी। लव लाइफ बहुत अच्छा है, अनुकूलता रहेगी, किसी तरह की कमी, रुकावट, परेशानी, दिक्कत नहीं आएगी।
स्वास्थ्य के मामले में आज गले में दर्द, आंख और डाइजेशन प्रॉब्लम हो सकता है। क्या उपाय करना चाहिए मेष वालों को? आज नाग पंचमी स्पेशल है। उल्टी हथेली पर कच्चा दूध लेकर के शिवलिंग पर अर्पित करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? आज सफ़ेद रंग नहीं पहनना है। भूरे रंग की शुभता है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, शिक्षा में बहुत सफलता मिलेगी, पढ़ाई में कोई दिक्कत नहीं आएगी, व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में आई बाधाओं से दूर रहेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है, स्ट्रांग रहेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर में कोई रुकावट परेशानी नहीं है। सरकारी क्षेत्र तनाव दे सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहें। दाम्पत्य जीवन टफ है, पति पत्नी के बीच तनाव होगा, एक दूसरे को अविश्वास करेंगे। लव लाइफ बहुत अच्छी है, लव लाइफ में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, आंख और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए वृषभ राशि वालों को? अगर आपकी राशि वृषभ है, ओम नमः शिवाय, नागपंचमी स्पेशल शहद और कच्चा दूध शिवलिंग पे अर्पित करिए, जैसे आप नागदेव को पहन पिला रहे हो। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। स्लेटी रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य। मिथुन राशि, आप पर हर तरह से शुभ वातावरण का प्रभाव रहेगा। व्यापार अच्छा चलेगा, शिक्षा में लाभ होगा, पुरानी शिक्षा की प्रणाली से ऊबन से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए ठीक नहीं है, मुश्किलें आएंगी, कुछ विशेष दिक्कतें हो सकती हैं। सरकारी क्षेत्र अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में धन का लाभ हो रहा है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कष्ट देगा, पति पत्नी के बीच कुछ स्थिति हाथ से निकल रही है, बच्चों को लेकर के गलत निर्णय लिए जा सकते हैं। लव लाइफ बहुत अच्छा है, प्रयास सफल होंगे, वैवाहिक चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और आज यूरिन संबंधी दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? नागपंचमी स्पेशल आज आपको सरसों का तेल शिवलिंग पे अर्पित करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करना है। क्या नहीं करना है? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। सफेद रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, शिक्षा की हर एक सुविधा का लाभ लेंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, शिक्षा में लाभ के अवसर बनेंगे, मित्र मददगार साबित होंगे। व्यापार आपका कष्ट देगा, बिजनेस को लेकर सावधान रहें, व्यापारिक नुकसान हो सकता है।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता देगा, वाहन का सुख मिलेगा, आई बाधाओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र तनाव दे सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर में परेशानियां बढ़ेंगी, सोच समझ कर निर्णय लीजिए। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के मध्य आई बाधाएं दूर होंगी, लेकिन लव लाइफ में आज सेपरेशन के योग बनते हैं, थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है सावधानी के साथ। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, किडनी और आँख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए कर्क वालों को आज? आज कर्क वालों को किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने पीने की वस्तु जरूर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? ज़बरदस्ती खुद को किसी के सामने कमज़ोर नहीं होना है। नागपंचमी स्पेशल प्रयोग कच्चा दूध और केसर शिवलिंग पे अर्पित करिएगा। लाल रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य। सिंह राशि, नागपंचमी स्पेशल प्रयोग बताएंगे हम, प्रयोग आप जरूर करिएगा और उनको फॉरवर्ड करिएगा। आज सिंह राशि वालों को तेरह अगस्त के दिन पढ़ाई में बहुत लाभ होने जा रहा है, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं आएगी, आज बहुत मजबूती पाएंगे। व्यापार आपके लिए ठीक नहीं है, बिजनेस में कष्ट बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आएंगी, गवर्नमेंट सेक्टर कुछ परेशान कर रहा है आज। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को वक्त देंगे और पुरानी स्थिति से बाहर निकल आएंगे। लव लाइफ उठा पटक देगा, वैवाहिक चर्चा आज ना करिएगा, एक दूसरे के प्रति भरोसा टूटेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, कमर दर्द, आंख की समस्या हो सकती है। सिंह राशि के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? ओम नमः शिवाय, यह मंत्र है जो नागपंचमी आज शिवलिंग के समक्ष जप करके एक घी का दीपक नाग देवता के सामने प्रज्वलित करिए। क्या नहीं करना है? काला रंग नहीं पहनना है, गुलाबी रंग की शुभता है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, दिन तो मंगलकारी है, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में बहुत फायदा होने जा रहा है। व्यापार ठीक नहीं है, बिजनेस में उठापटक बना रहेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा, लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन बहुत सकारात्मक है, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। पत्नी के साथ, पति के साथ कुछ उठापटक था वो बाहर आ जाएंगे। लव लाइफ कन्या राशि थोड़ा सा तनाव दे रहा है, लव लाइफ में समस्याएं गंभीर रूप ले सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, आंख और लीवर की प्रॉब्लम बनी रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए कन्या राशि वालों को आज? नागपंचमी स्पेशल सात चुटकी काले तिल कच्चे दूध के साथ शिवलिंग पर अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है आज? बड़ों को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, सत्तावन। तुला राशि, बहुत अच्छा समय है, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में बहुत फ़ायदा होने जा रहा है। व्यापार थोड़ा सा मुश्किल करेगा, बिजनेस को लेकर रिस्की जोन ना बनने दीजिए। प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, अवसर अच्छे मिलेंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत उठापटक रहेगा, कुछ न कुछ रुकावट परेशानी बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के मध्य बहुत सौहार्द रहेगा, स्थिति आपके पक्ष में रहेगी, लेकिन लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। लव लाइफ में उठापटक बना रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को आज लीवर और किडनी की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए तुला राशि वालों को आज? नागपंचमी स्पेशल केले का फल शिवलिंग पर रखते हुए एक दीपक प्रज्वलित करिएगा। क्या नहीं करना है आज? किसी भी बात पर रिएक्ट नहीं करना। पीला रंग शुभ है, छियासठ प्रतिशत का भाग्य। वृश्चिक राशि, अच्छा अवसर है, बढ़िया अवसर पाएंगे। व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में कोई समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कष्ट दे रहा है, कुछ न कुछ तनाव बढ़ सकता है। शिक्षा क्षेत्र में आज कहीं एडमिशन आदि के लिए विचार किया होगा तो सफल हो जाएगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए कुछ समस्याएं हैं जिसको लेकर आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के मध्य सौहार्द रहेगा। लव लाइफ यहाँ उठापटक बन जाएगी। अगर आपकी राशि वृश्चिक है तो थोड़ा सा अपने नज़दीकियों को संभालिए। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द, आँख और लीवर की प्रॉब्लम रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज वृश्चिक राशि वालों को किसी ज़रूरतमंद को कुछ चावल आदि का दान करते हुए नागपंचमी स्पेशल शिवलिंग पर सिर्फ कच्चा दूध चढ़ा दीजिए। क्या नहीं करना है आज? काला रंग नहीं पहनना है, ग्रे कलर शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, दिनांक 13 अगस्त, पढ़ने में आप बिल्कुल टॉप करेंगे, शिक्षा में रुकावट नहीं है। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, आई बाधाएं दूर होंगी, परेशानियों से बाहर निकलेंगे, लेकिन प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कष्ट देगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन होगा, दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का सुख मिलेगा, पुराने गिले शिकवे दूर होंगे। लव लाइफ में बाधा है, आज अलगाव की चांसेस बनेंगे, कुछ पुरानी समस्याएं एकदम से बाहर आएंगी, आप संभल नहीं पाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए धनु राशि वालों को? ओम क्लीं चामुंडायै नमः, यह मंत्र जपते हुए शिवलिंग के समक्ष घी का दीपक जलाइए। क्या नहीं करना है आज? उधार नहीं देना है। स्लेटी रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य। मकर राशि, शिक्षा के मामले में जो विचार करेंगे सब हो जाएगा, पढ़ने में बहुत मन लगेगा। व्यापार आज थोड़ा सा तकलीफ दे रहा है, कुछ समस्याएं एकदम से बिजनेस में सामने आएंगी जो किसी दोस्त की मदद से दूर हो सकती है।
प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, इसमें रुकावट नहीं। सरकारी क्षेत्र में आज कहीं कुछ निवेश आदि के लिए अवसर मिलेगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के मध्य तनाव खत्म होगा। लव लाइफ सेपरेशन है, सावधान रहें। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द है, लीवर है, आंख की प्रॉब्लम है, स्वास्थ्य में ध्यान दीजिएगा। क्या उपाय करना चाहिए नागपंचमी स्पेशल? लाल सिंदूर का तिलक शिवलिंग पर लगाकर फिर दूध चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? काला रंग नहीं पहनना है। लाल रंग की शुभता है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, रुके काम बन जाएंगे, शिक्षा में लाभ होगा, नई जगह एडमिशन के विचार सफल होंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में निवेश का फायदा होगा आज। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा सा नौकरी में आज आ रही है, परेशानियां बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, एक दूसरे के प्रति खूब समर्पित रहेंगे और हर प्रकार की दिक्कत से बाहर आएंगे। लव लाइफ आपके लिए तनाव दे रहा है, लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द है, किडनी है और लीवर की प्रॉब्लम है। क्या उपाय करना चाहिए कुंभ राशि वालों को? प्रयोग के तौर पर कुछ खाने की वस्तु शिवालय में जाकर दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ करके बात नहीं करना है। हरा रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। आइए आगे बढ़ते हैं, मीन राशि की बात करते हैं। दिनांक 13 अगस्त, शिक्षा के संबंध में आज अच्छे फैसले लिए जाएंगे। आप अपनी शिक्षा पर अच्छा फोकस कर लेंगे। व्यापार नहीं अच्छा है, बिजनेस में समस्याएं रहेंगी। प्राइवेट सेक्टर तनाव दे रहा है, कुछ न कुछ परेशानियां आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा मुश्किल पैदा करेगा, लेकिन फिर भी कुछ स्थिति बेहतर हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। लव लाइफ आपके लिए तनाव दे रहा है, लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, किडनी और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि मीन है? आज नागपंचमी स्पेशल है, दूध में मिश्री मिला करके शिवलिंग पे अर्पित करिए। क्या नहीं करना है? आज खुद को बहुत कमजोर नहीं समझना है। बादामी रंग शुभ है, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर मीन तक अब जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष राशि, क अक्षर वृषभ सा, मिथुन ना अक्षर, कर्क म, सिंह प अक्षर, कन्या र, तुला ब अक्षर, वृश्चिक त, धनु च अक्षर, मकर ग, कुंभ ह अक्षर, मीन भ। आज की सक्सेस की तीन बार ओम हंग हनुमतये नमः का जाप कर लीजिए। ओम हंग हनुमतये नमः, ओम हंग हनुमतये नमः, ओम हंग हनुमतये नमः, तीन बार हो गया काम। क्या आज ये राशिगत तरीके से समझिएगा क्या नहीं करना है।
जिनकी आज बर्थ एनिवर्सरी है, शुभकामनाएं। दो बच्चों को पाठ्यपुस्तक का दान करके लाल वस्त्र का दान करिए। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, हल्दी और चावल का दान किसी महिला को कर दें और किसी विधवा को कपड़े का भी दान जरूर कर दीजिएगा। बहुत आभार व्यक्त करते हैं आज के अंक को सुनने के लिए। अपने जीवन को आप सुखी करते हैं और हमको एक कृतार्थ करते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिए और ऐसे ही हंसते रहिए। कार्यक्रम शेयर करिए, संख्या बढ़ जाए तो अच्छी बात है। मुलाकात करने का अभी दो दिन है हम बम्बई में, उसके बाद Ghaziabad. Have a nice day. नमस्कार, श्री राधे।